सस्क्राइब करें सरकारी जानकारी चैनल को और साथ ही इस घंटे को दबाएं ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे हलो नमस्कार दोस्तों स्वागा था आप सभी का सरकारी जानकारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आप मेंसे बहुत से महिलाओं को परधान मंतरी के द्वारा परधान मंतरी उजला योजना इसकीम के तहत फिरी में सलेंडर दिये जा रहे थे दोस्तों आप लोगों को ये सलेंडर तीन महिने तक फ्री में मिलने थे यानि तीन महिने तक आप से इसके लिए कोई सुल्क नहीं लिया जाता था लेकिन उसके बाद ये सलेंडर बंद हो गए थे मिलने लेकिन हाली में आई खबर के मताबिक सरकार ने इन सलेंडरों की तारीख अब बढ़ा दी है अब आपको ये सलेंडर सितंबर तक मिल सकेंगे जी हाँ दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इंडिया.com की वेब साइट को ओपन किया हुआ है और यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है उजला योजना के लाभारती अब सितंबर तक ले सकते हैं मुफ्ट सिलेंडर दोस्तों इस वीडियो में हम इसकी आपको पूरी डीटेल से जानकारी देंगे जैसा कि आप सब लोगों को पता है कुरोना काल में सरकार ने महिलाओं को उनकी आर्थिक मुदद के लिए उन्हें फिरी में गैस सिलेंडर देने का वादा किया था लेकिन यह सिर्फ तीन महिने तक ही मिलने थे लेकिन केंद्री मंत्री ने बताया कि उजला के लाभारतियों के लिए तीन सिलेंडर मुदद देने का ऐलान और किया गया है लेकिन पहले महिने सबने सिलेंडर उठाया दूसरे महिने भी उठाया लेकिन तीसरे महिने अनेक लोगों ने इसे नहीं उठा पाया क्योंकि एक सिलंडर जरूरी नहीं है कि महीने भर ही चले उससे ज़्यादा भी चल सकता है यही कारण है तीन सिलंडर मुफ्त देने की सीमा आगे बढ़कर सितंबर कर दी गई है जी हाँ दोस्तों सरकार ने करोना काल में गरीबों की आर्थिक सुरच्छा परदान करने के लिए मकसद से केंदर सरकार ने राहत पैकेज के तौर पर पीम जी के वाई सुरू की है इस package के तहट उजला के लाभार्थियों को एक अपरैल से तीन महिने की अवध के दोरान तीन सलंडर मुफ्त रिफिल स्विधा प्रदान कराई गई थी लेकिन अब इसे बढ़ा कर सितंबर तक कर दिया गया है तो अब आप इसका सितंबर तक लाभ उठा सकते हैं और आप फि से बता देंगे अगर आपको वीडियो सही लगा हो तो इसे एक लाइक करें और ऐसी ही अपडेट पाने के लिए सरकारी जानकारी यूट्यूब चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके